पहले तुम्हें सबको दिवाली की हारदिक शुप कामनाई देना चाहूंगी और यही कहना चाहूंगी कि दिवाली के दिनों में जो खुबसरत दिये जलते हम सबके घर में उस दिये की रोशनी पूरे साल रहे, खुश्या पूरे साल रहे हम सबके घर में और good health, prosperity, love, success, happiness, peace in everybody's homes. Well, Diwali में बहुत से लोगों को जलाया है, फटा के फोर्ट, फोर्ट के अपने आप की बहुत इंजर किया है, लेकिन Diwali मेरे लिए बच्पन में बहुत ही खूपसरत रहा करती थी, क्योंकि मेरी दादी माँ जो इस दुनिया में नहीं है और पूना में रहते थे, अब यह 12-13 साल हुए दुनिया में नहीं है, लेकिन एक रूल होता था कि Diwali हम या तो पूना में उनके साथ बिताएंगे, या वो हमारे यहां बॉम्बे में या हम सब फैमिली महाबलेशवर जाएंगे Diwali मनाने, और पता है न दादी माँ और हमारे ग्राणपेरंट्स हमको इतना स्पोईल करते, तो हम हमेशा अपने पॉकेट मनी को जमा करते थे ताकि हम दादी मा की साथ जाकी फटाके खरीदे, तो हर साल दादी मा अफकोस एक्स्ट्रा पैसा डालके ज्यादा फटाके खरीदे हमारे लिए, लेकिन एक साल शाहिट मैं दस-ग्यारा साल की थी, तो सुबह हम तयार हुए, नहाद होके रेरी हुए और दादी मा ने बोला चलो जा रहे हैं अभी फटाके खरीदने के लिए, और मैंने एक लिफाफा बनाया था, उसमें पूरा पॉकेट मनी डाल दिया, और मैं दादी मा के पास गई और मैंने कहा कि इस साल से दादी मा अभी मैं यह पूरा पैसा या तो गरीबों के पास अनात आश्रम में या बुजर्गों जो ओल्ड एज हो मैं वहाँ देना चाहती हूँ, मुझे नहीं लगता कि फटा के फोड़ना चाहती हूँ, क्योंकि इस लिए बॉनिंग मनी, वो इतने गर्व से इतने खुष हुए, और उन्होंने गर्व से कहा कि, बेटा, इस इस ते मोस करेक्ट थिंग और उस साल से लेके, हर साल, वो भी जो देते थे मुझे, और जो भी पॉकित मनी मिलता था, मैं कलेकर के देते थे थी, और from that year onwards, because my grandmother was so proud of this act, I always gave it to an old age home, or an adoption home, or an anath ashram, so I felt very good about it.